गुड इवनिंग एवरीवन आज पहला नवरात्रि का त्योहार का दिन था और बहुत खुशी की बात है कि लड़कियों का, हरियाणा पुलिस का HSSC ने जो भी एग्ज़ाम लिया था, इसका रिजल्ट आ गया। देखो छोटी छोटी खुशियाँ एंजॉय करनी चाहिए जीवन में, ज़िंदगी में। बहुत लोग तो हमेशा ही रोते रहते हैं। अभी भी मैं देख रही थी कुछ लोग जो हैं लिख रहे थे इक्के दुक्के लोग कि सात हज़ार प्लस का सिलेक्शन हुआ आ, ये पेपर में रिजल्ट आया है अभी सिलेक्शन बहुत दूर है। कुछ लोगों को पूरा जीवन कटने के बाद भी खुशियाँ दिखाई नहीं देती। जितने स्टूडेंट्स हमारी बात मानते हैं सुनते हैं और उन्हें लगता है कि हम उन्हें जीवन की सही दिशा दिखाते हैं तो ये आज एंजॉय करने का दिन है खुश होने का दिन है और बहुत खुशी की बात है जिन लोगों ने पेपर पास किया। आप उन लोगों से बहुत बेहतर हैं जो आज रह गए, जिनका नंबर नहीं आया। कुछ लोग अब रोएँगे कि इतने हज़ार लोग पास हो गए, लगने तो हज़ार ही हैं। कुछ लोग रोएँगे कि नॉर्मलाइजेशन की मार में इनका नुकसान हुआ, उनका नुकसान हुआ। देखो बच्चों, मैं आज भी शायद अलीगढ़ ब्रांच की बात है, मैं ये बात कह रही थी या ध्यान नहीं शायद दूसरी ब्रांच पर, बुलंदशहर पर, किसी ने पूछा कि लक और मेहनत इन दोनों में कितना रिलेशन है और कितना योगदान है किसी इंसान के व्यक्तित्व को निखारने में दोनों का। तो मैंने वहाँ भी यही बात की 95 परसेंट आपका मेहनत का योगदान है और 5 परसेंट आपका लक चलता है। मैं अभी भी यही बात कह रही हूँ 95 परसेंट योगदान सिर्फ और सिर्फ आपकी मेहनत का है। पाँच परसेंट लक का मतलब होता है आपके पेपर के सेट में क्वेश्चंस थोड़े से कंपैरेटिवली आसान आ गए या बाय चांस जो आपने पढ़ा था वो एग्जाम में आ गया, ये है आपका लक फैक्टर। लेकिन 95 परसेंट योगदान आपकी मेहनत का है और अगर आपने मेहनत की है तो आपके सभी सेट्स में क्वेश्चन थोड़े बहुत निकल ही जाते हैं, तो वो इशू ही नहीं है। जो लोग मेहनत कर रहे थे, साल सवा साल से जो बेटियाँ हमारे साथ थी, जुड़ी हुई थी, जो मेहनत कर रही थी, उन्हें ढेरों बधाइयाँ। भगवान करे आप जल्दी ही फिजिकल में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएँ और इसके अंतिम पड़ाव तक आप लोग जाएँ और अपने जीवन में, क्योंकि यंग ही लड़कियाँ लगती हैं पुलिस में, तो यंग एज में जो लड़कियाँ नौकरी पा जाएँगी उनका जीवन का एक अलग ही तरीका, एक अलग ही ट्रैक उनके जीवन का स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत खुशी की बात है और छोटी छोटी खुशियों को एंजॉय करना सीखिए, क्योंकि जीवन में कोई ऐसा दिन नहीं आएगा कि आप सोचें कि आज बहुत बड़ी खुशी है। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि आप सोचिए कितने लोगों ने फॉर्म भरे, कितने लोग एग्जाम देने गए, उनमें से अगर सात हजार में आपका नंबर है तो आप उस क्रीम का हिस्सा हैं। आगे की लड़ाई जो है उसके लिए अपना तैयारी कीजिए, फिजिकल की अच्छी तैयारी कीजिए, मेडिकली आपको फिट होना है, आपके कागजात पूरे होने चाहिए। लेकिन एक इंपॉर्टेंट पड़ाव जो कितनी दुनिया पास नहीं कर पाई और वो अब सिर्फ और सिर्फ बहाने मारेंगे, आप उन सबसे बेहतर हैं जिन लोगों का रिजल्ट अच्छा आया। और मुझे बड़ी खुशी हुई, ढेरों बेटियों के मैसेजेस आए हुए हैं। अभी मैं और सर अभी थोड़ा देर पहले फ्री हुए थे तो मैसेजेस का ही देख रहे थे कि बहुत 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 खुशी की बात है। और मेरे लिए खुशी की बात इसलिए है क्योंकि मैं एक तो नवरात्रि का त्यौहार था पहला, तो माता शैलपुत्री की कृपा उनके ऊपर रही, उनकी मेहनत रंग लाई और वो बाकी भीड़ से बहुत आगे खड़ी हैं आज। वो सारी बेटियाँ जिन्होंने मेहनत की, जिन्होंने समाज के उन तानों से ऊपर उठ के कि क्या करेंगी लड़कियाँ हैं, लड़कियों को पढ़ा के क्या निकाल लोगे। पेरेंट्स को भी ताने सुनने पड़ते हैं। दिक्कत ये है ना कि सिर्फ़ बेटी बेटी नहीं, घर वाले भी ताने सुनते हैं कि क्यों इनको पढ़ा रहे हो, पढ़ा के क्या निकाल लेंगे और पढ़ा लिखा दोगे तब तुम्हारे घर में क्या आ जाएगा, शादी करके अपने दूसरे घर में चली जाएगी, वहाँ कमाएगी। कुछ भी कह लें, उन लोगों को आज एक जवाब दिया है उन बेटियों ने जो कामयाब हुई हैं, जिन्होंने कामयाबी की तरफ़ पहला कदम उठा लिया। और जिसको कामयाबी का पहला कदम उठाना आ गया ना, यकीन मानिए वो कामयाबी के रास्ते पे अब स्पीड से दौड़ेंगी। और अगर यहाँ पे कुछ लोग रह भी जाएँगे तो कोई बात नहीं, जीवन में बार बार एग्ज़ाम आएँगे, अपने एग्ज़ाम में आप इस लायक बन गई कि आप भीड़ से अलग हटके खड़ी हो जाएँ। तो अगर कहीं कोई कमी बेशी रह भी जाए तो मन छोटा नहीं करना है। अगर कोई फ़िज़िकल में रह जाए, किसी के डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम आए, तो ये नहीं सोचना कि ज़िंदगी में कुछ नहीं होगा, नहीं होगा। ये पहला पड़ाव था जिसको तुम लोगों ने पार किया। मुझे बहुत खुशी है। और जब जब बेटियाँ लगती हैं तो मुझे दोहरी खुशी इसलिए होती है क्योंकि बेटी सिर्फ़ एक घर की नहीं होती, बेटी दो पूरे परिवारों को संभालती है और बेटी पूरे समाज की होती है। बेटियाँ आगे आएँगी तो समाज सुधरेगा, समाज सुधरेगा तो देश सुधरेगा। और फिर ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का जो रेशो है ना, जो सिर्फ़ जनसंख्या के आंकड़ों में दिखाई देता है, ये नौकरियों के आंकड़ों में भी दिखाई देगा। बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मैसेज किया। और चिढ़ने वाले और नेगेटिविटी से भरे रहने वाले लोगों से आप दूर रहें। कोई कुछ भी कहता रहे, आज एंजॉय करने का दिन है, आज खुश होने का दिन है। सात हज़ार बेटियों में जिसका भी नंबर आया उसे बहुत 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 सारी शुभकामनाएँ मेरी तरफ़ से, आईसीएस परिवार की तरफ़ से। और आज बहुत मुझे खुशी मिली, हम बुलंदशहर गए, अलीगढ़ गए, वहाँ सभी स्टूडेंट्स ने इतना प्यार दिया। यूपी में शायद मेरी पहली ब्रांच विजिट है किसी ब्रांच के चलने के बाद, तो बहुत बहुत अच्छा अपनेपन का एहसास था। और सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत शुक्रिया जितने लोग हमसे मिलने आए और जो उस कार्यक्रम का हिस्सा बने। ज़िंदगी की बेहतरीन यादों में आज का दिन भी जुड़ जाएगा। आज तीन बहुत बड़ी चीज़ें हुई, दोनों शहरों की विजिट में बहुत मज़ा आया, बहुत ज़्यादा एंजॉय किया और फिर ये शाम को इतना अच्छा रिजल्ट। तो ऐसे ही पढ़ती रहें सभी की बेटियाँ, सभी की बहनें। और ज़िंदगी में आगे बढ़ने में ये बहुत ज़रूरी होता है कि समाज के दोनों हिस्से, बेटे और बेटियाँ, दोनों कामयाबी के रास्ते पर चलें ताकि ये समाज एक खूबसूरत समाज बन सके। चलिए, मेरी तरफ़ से इतना ही। आ, सर आपसे एक बार फिर जुड़ेंगे। Thank you, धन्यवाद, बहुत बहुत दोबारा से मुबारक हो।
नॉर्मलाइजेशन के कारण रह गया या वैसे रह गया या कुछ और हो गया, तुम्हें थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत है, थोड़ा सा और पढ़ना है। इस वीडियो को दो तीन बार देखना और याद करना, ये बातें मैंने पहले ही कहा था, पढ़ना पड़ेगा, रोने से काम नहीं चलेगा।
अरे यार, पैंसठ वाले नॉर्मलाइजेशन में रह गए, तुमने सत्तर क्यों नहीं लिए? सत्तर वाले रह गए, तुमने पचहत्तर क्यों नहीं लिए? पचहत्तर वाले रह गए तो तुमने दो हजार जो यार कमाल है यार, अस्सी नंबर क्यों नहीं लिए? पढ़ाई में से कम था क्या ईसीएस वाले में से? पेपर लेकर के दोबारा आ जाओ मेरे पास अगर दिक्कत लगती है तो। क्या हमने इससे कम पढ़ा रखा था? और ये बात कितनी बार कहा कि अगर तुम जो पढ़ा रहे हैं वो पढ़ लिया तो सिलेक्शन हो जाएगा, उसी रास्ते पर हैं। चलिए, थैंक यू वेरी मच. एक बार आभार सभी लोगों का, अलीगढ़ का और बुलंदशहर का आभार, और सभी बच्चों को जिनका पेपर क्लियर हो गया उनकी सफलता की तरफ पहले कदम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you very much.